गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है, हमारा लेसन चल रहा है मीरा बहन और बाघ। मीरा बहन और बाघ। लेसन की रीडिंग हो चुकी है, हमने इसके न्यू वर्ड्स भी लिख लिए हैं। आज हम इसके कुछ शब्द अर्थ देखेंगे, वर्ड मीनिंग, शब्द और अर्थ। पहला शब्द मैंने लिया है आज़ादी। आज़ादी का मतलब होता है जब हम किसी के गुलाम नहीं होते। गुलाम ना होना यानी अपनी मर्ज़ी से सब काम कर सकते हैं, कहीं आ सकते हैं, जा सकते हैं, मर्ज़ी का खाना खा सकते हैं, बिल्कुल हम कोई भी काम कर सकते हैं, हम अपनी मर्ज़ी के मालिक होते हैं। तो तब हम आज़ाद होते हैं और उसी चीज़ को आज़ादी बोला जाता है। हम कह सकते हैं कि हमारे देश को आज़ादी दिलाने में महात्मा गांधी जी ने बहुत काम किया था। इस तरह आज़ादी का हम वाक्य बना सकते हैं। दूसरा वर्ड मैंने लिया है स्थापना। स्थापना होता है बच्चों किसी चीज़ को स्थापित करना, जैसे कोई स्कूल है या कोई काम शुरू करना, कोई बिल्डिंग बनाना, इस तरह स्थापित करना या शुरुआत करना या बनाना। तो ये तीनों ही मीनिंग स्थापित करने के आते हैं। तीसरा वर्ड मैंने लिया है खतरनाक। खतरनाक वो होता है जिससे बहुत खतरा होता है, जिससे बहुत खतरा होता है। इंग्लिश में इसको कहते हैं डेंजरस। जैसे wild animals are dangerous, wild animals जो हैं जंगली जानवर खतरनाक होते हैं। कैद, किसी को बंद करना, जैसे कोई गलत काम करता है, चोरी आदि करता है तो उसको पुलिस पकड़ के जेल में डाल देती है, यानी उसको कैद कर देती है। अगला वर्ड है बच्चों चिंता। चिंता का मतलब होता है फ़िक्र। जब हमको किसी की काम की चिंता हो जाती है, ये काम कैसे होगा, ये कैसे होगा, हमारे एग्ज़ाम आ गए, हमारे रिज़ल्ट का क्या होगा, तो ये सब चिंताएँ हमको रहती हैं, फ़िक्र हमको रहती हैं। छठा वर्ड है बच्चों आखिर में। आखिर में मतलब अंत में, आखिर में मतलब अंत में। सातवां वर्ड है फंसाना। किसी को जाल या पिंजरे आदि में फंसा लेना, किसी को जाल या पिंजरे आदि में फंसा लेना, चाहे किसी आदमी को हो, चाहे कोई जानवर हो, चाहे चूहा वगैरह हो, तो उसको फंसाना। अगला वर्ड है पिंजरा। पिंजरा लोहे का एक वो होता है बड़ा, छोटा या बड़ा बंद घेरा, जिसमें चूहे को या किसी जंगली जानवरों को फंसाया जाता है, उसको कहते हैं पिंजरा।
जैसे ये फॉरेस्ट वाले आते हैं, जंगल वाले, जंगल के अधिकारी, अगर किसी शहर आदि में बाघ जैसे खतरनाक जानवर आ जाते हैं तो उनको ये बड़े बड़े पिंजरों में बंद करके ले जाते हैं, फिर जंगल में जाके छोड़ देते हैं। और चूहे भी जब हमारे घर में आते हैं तो हम पिंजरों में उनको बंद करके और दूर फेंक के आते हैं, दूर छोड़ के आते हैं। तो बच्चों, इस तरह ये पिंजरे होते हैं। इन शब्दों को आप पढ़ेंगे, समझेंगे, लिखेंगे, याद करेंगे, ये आपका होमवर्क है। तो बच्चों, आप अच्छे से अपनी पढ़ाई करें। आपका दिन शुभ हो। ओके।